राहू के लिए करें खोटे सिक्के का उपाई, बेस्ट उपाई फोर राहू नमस्कार दोस्तों, मैं ललिट शर्मा, आपका अपने यूट्यूब चैनल All Problems One Solution में बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों, आपका कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था, परन्तु अचानक से कुछ अडचने आने शुरू हो गई और आपका चलता चलता कारोबार ठप हो गया, आप जगडे, फसादों में फस गए और कई लंबी बिमारियां शुरू हो गई अगर अचानक से आपके जीवन में खलबली मच गई है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो समझ लीजिए कि आपका राहू आपको बहुत ही अशुब फल दे रहा है अचानक से यह मंदी स्थितियां राहू पैदा करता है जब यह आठवे घर में हो या वर्ष फल में आठवे घर में आ जाए जब आपकी जनम कुंटली में राहू आठवे घर में स्थित हो तो वह आपके लिए एक से एक नई मुसीबत पैदा करता है अब इन मुसीबतों से आपको यह खोटे सिके ही बचा सकते हैं पुराने जमाने में एक पैसे, दो पैसे, पांच पैसे, दस पैसे आदी के सिके चलते थे यह सिके आज कल प्रचलन में नहीं है इसलिए इनको खोटे सिके कहा जाता है यह गिल्ट धातू के बने होते थे जो की राहू की धातू है तो हम राहू की धातू से ही राहू का उपाई करेंगे आपको करना क्या है आप ऐसे आठ सिक्के लें और बुद्वार से शुरू करके अगले आठ दिन तक इन सिक्कों को जल परवाख करते रहें मतलब आपको कुल चौन्ट सिक्के चाहिए जो आठ दिन आठ आठ करके जल परवाख करेंगे यह सिक्के आपको किसी पंसारी की दुकान से या ऐसी दुकान से जहां से पूजा पठ का समान मिलता है असानी से मिल जाएंगे यह उपाए आपको आठ दिन लगादार करना चाहिए और बीच में गैप नहीं डालना चाहिए अगर आपके घर के आसपास ऐसा स्थान नहीं है जहां आप यह सिक्के जल परवा कर सके तो आप इन सिक्कों को किसी धार्मिक स्थान पर भी चड़ा सकते हैं अगर आप राहु की महादशा या अंतरदशा के कारन पीड़ित हैं तो आप यह उपाए अवश्य करें इस दशा में आप 43 दिन तक हर रोज एक सिक्का जल परवा कर सकते हैं कोई भी 43 दिन का उपाए आप चोथ, 14 या नवमी तिथी को शुरू कभी भी ना करें दोस्तों इस उपाए को किजिए आप देखेंगे कि आपके बंद पड़े कारोबार चल पड़ेंगे आपकी सेहत में बहुत सुधार आएगा और आप फालतू के लड़ाई जगडों से भी बच पाएंगे नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों अगर आप इस बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं और आप अपनी कुंडली का विशलेशन कराना चाहते हैं तो आप हमें हमारे नमबरों पर संपरक कर सकते हैं आपको हमारे नमबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे